नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कर्क राशि वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र अभी तक धनु राशि में विराजमान थे, अब वो मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं और यहाँ पर 21 फरवरी तक रहेंगे, 28 जनवरी से लेकर। तो यहाँ मकर राशि में देवगुरु बृहस्पति, शनिदेव, सूर्यदेव, बुध विराजमान है। अब शुक्र भी आ जाएंगे, तब आपके जीवन को कितना प्रभावित करेंगे ये सभी ग्रह मिलकर, तो आज हम आपसे यही साझा करेंगे। क्योंकि देखिए, शुक्र की वजह से जीवन में धन, वैभव, यश, मान सम्मान बढ़ता है, वैवाहिक जीवन में खुशियाँ आती हैं, आप अच्छा पहनते हैं, अच्छा खाते हैं, क्योंकि शुक्र ही तमाम चीज़ों के कारक हैं। अब यहाँ पर कर्क वालों, शुक्र का ये परिवर्तन का लाभ आपको उठाना चाहिए, क्योंकि इस समय आप अपने कार्यों को सही ढंग से कर भी पाएंगे और उसके जो नतीजे हैं वो भी आपको अच्छे मिलेंगे। आप मेहनत करेंगे, उसका आपको फल मिलेगा। ये समय आपको लाभ दिलाने वाला है। बस किसी भी तरह का तनाव मत लें। कोई ज़रूरी निर्णय लेने के पहले घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह ले लीजिए और नियमित रूप से अगर भगवान शिव जी की आराधना करें तो आपका शुक्र और बेहतर होगा। क्या करेंगे? ज़्यादा कुछ नहीं, नमः शिवाय का जप करें, संभव हो तो एक लोटा जल अर्पित कर दिया करें, यही आपके लिए काफ़ी होगा। तो यहाँ पर कर्क वालों, आपके लिए ये शुक्र का जो गोचर है, क्योंकि यहाँ पर आपके जीवन में खुशियों को बढ़ा रहा है, आपके सप्तम भाव में विवाह स्थान पे आ रहे हैं। अब कर्क वालों के लिए जब आपके राशि से चतुर्थ और एकादश के भाव के स्वामी हैं और जब सप्तम भाव में आएंगे, सभी ग्रह एक साथ हैं, ऐसे में शुक्र आपके लिए मिला जुला हुआ फल लाएगा, क्योंकि अष्टम भाव के स्वामी शनिदेव हैं और छठे भाव के स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति। अब इनके साथ वो बैठे हैं। अब आपको अपनी माँ का स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और जीवन साथी के साथ थोड़ा सा तनाव भी दिखेगा, मानसिक रूप से आपका तनाव बढ़ेगा। अब यहाँ पर निर्माण कार्य की शुरुआत भी घर पर हो सकती है, थोड़ी सी असुविधा है। शुक्र के साथ अधिकतम ग्रह की युति है, जिसका फल आपके कार्य क्षेत्र पर भी पड़ेगा। अब जैसे अच्छी चीज़ें यहाँ होगी, आपके जॉब करते हैं तो यहाँ, आपके व्यवसायी हैं तो यहाँ पर आपके अधिकारियों की प्रशंसा मिलेगी, आप की सराहना होगी, सरकार से लाभ होगा, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा। लेकिन छुपे हुए दुश्मन भी बहुत ज़्यादा हैं, तो आपको थोड़ा सावधान भी रहना होगा, क्योंकि यह समय थोड़े से दुश्मनों को एक्टिव कर रहा है। अगर आप यात्रा वगैरह कम करें तो अच्छा होगा, ये बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, धन के मामलों में ये सामान्य है, क्योंकि आप थोड़े से भावनात्मक दिख रहे हैं। आवेश में आकर कोई भी शॉपिंग ना करें और किसी भी तरह का आर्थिक तंगी से बचने की आदत डालिए।
क्योंकि आप ज़रूरत से ज़्यादा उदार मत होइए, थोड़ा सा धन बचाने की कोशिश करें और यहाँ पर आप थोड़ा कंजूसी भी कम दिखाएं, लेकिन हाँ ज़्यादा रोना भी मत रोएं, क्योंकि अमूमन आपके पास इतना तो होता है, लेकिन भावनात्मक रूप से अगर आप फिसलेंगे तो फिर परेशानी आएगी। स्वास्थ्य की बात करते हैं, थोड़ी सी तकलीफ है, खुद को जैसे पानी उनी पीते रहें। पेट की समस्या, यूरिन की समस्या परेशान करेगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ग्रह बैठे हुए हैं, तो ऐसे में आप इन चीज़ों से बचें, पानी खूब पिएं, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और माँ लक्ष्मी की स्तुति करें। कनक धारा स्रोत पढ़ना या फिर आपको श्री सुक्तम का पाठ करना, महालक्ष्मी अष्टकम का पाठ करना, आपको जो सपने वही करें। नहीं कुछ समझ में आए तो शुक्रवार के दिन ही सिर्फ एक ही दिन करें, हर शुक्रवार, उससे भी लाभ होगा। तो फिलहाल हम आपसे विदा ले रहे हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद, फिर मिलेंगे।